राश्ट इस्तर पर भले ही इंडे अलाइंस में कॉंग्रेस और आमादी पार्टी साथ साथ हों लेकिन पंजाब में हाला अतलग हैं यहां दोनों पार्टियां आमने सामने हैं मेरे साथ इस वक्त परगट सिंग है, पंजाब के पूर मंत्री है, कॉंग्रेस के मौजोता विधायक है, हौकी के बड़े खिलाडी रहे हैं, बड़ा चेहरा है, उन्होंने का है कि दरसल आम आद्मी पार्टी बीजेपी की ही बी टीम है, वो ऐसा क्यों करें उन्हीं से कुछ दार्रम नहीं दिया है, बेसीकली देखो, जब से शिरू हुए है, चाहे यूनिफॉर्म कोड की बात हो, चाहे शाहींबात की बात हो, चाहे आर्टिकल 370 की बात हो, चाहे और भी जितने बड़े इशूद हैं, आप कभी देखा है कि ये उनसे डिफर करते हैं, अगर डिर्फर नहीं करते तो इजाज भी उनी की है 2013 में क्योंकि उन में से कुछ लोग बीजेपी में सीधे चले गए कुछ आमादमी पार्टी में आ गए और बीजेपी को ये पता है कि वो पंजाब में सीधे नहीं आ सकते तो उन्होंने अल्टीमेटली पंजाब में अपनी बी अगर पंजाब और देश की बात में कोई फरक नजर आए तो मैं उसके लिए आंसर दूँगा नहीं तो अदर्वाइज ये आपको भी पता है मेरे को भी पता है और उनको भी पता है अगर आला कमान को कहते कि आप देख लो अगर वो कर देते तो हम यहां फेस करने लाइक नहीं रहते दिल्ली में यही दर्द आपके देख शा था अर्विंदर सिंग लवली छोड़ के पार्टी सी आधार पे छोड़ देते हैं हो सकता है उनकी कोई और समस्या हो ये तो वही आंसर कर सकता है लेकिन परगडी जीज़ हैं नेशनल लेवल पर दूर रहना चाहिए था आमाद्य पार्टी कांगरेस इनकी कोई अअधरा वैसे मेरे अपनी जीराय है कि दूर रहना चाहिए से भगवानतमान जी को आती है मतलों बड़ी दिल्ली से शोटी दिल्ली नी वहां भी दो दिल्ली है एक बड़ी है शोटी है जैसी बड़ी दिल्ली से डिरेक्शन उनको आती है और वो ही काम करते हैं तो मेरा ख्याल है कि आने वाले समय में हो सकता है वहीं चले जाए जैसे के वेवार और दल्बीर गोडली तो डेफिनेटली बाजू मरोड के इन्होंने विजिलेंसे उनको जो है वो अपनी पार्टी में लेके गए है लेकिन रवनीत बिट्टू का नजरिया डिफरेंट है क्योंकि वो तो बीजेपी में थे 60% तो पहले बीजेपी में थे 40% कांग्रस में थे लेकिन वो 40% भी चले गए लेकिन जीतने के बाद तो आपके पंजाब वाले विधायक मीं वहीं बैठें के साथ में इंडिया अलाइंस भी यह तो पहले है लेकिन मैं पंजाब के नजरिये से बड़ा क्लियर हूँ कि और पोस्ट पोल का भी का आपको लगता है कि को मां इंडू कोई जीतने के बाद देखो जो हलात बनेंगे अधे ओ बी-ज़ेपी woman के पास पैसे तो बहुत है और वो जो जो करते हैं जो जो समयते हैं सब को पता है ठीक है ना पता नहीं उसके बाद क्योंकि देखो वो सवा 200 नहीं पार नहीं कर रहे हैं तो उसके बाद हॉर्स ट्रेडिंग कितनी होगी क्या क्या होगा ये तो आने वाला समा बताएं एक अंतिम सवाल है टीकटा वंटन ठीक हुआ पंजाब में कांग्रिस का देखो हमेशा कहीं ना कहीं गिले शिकवे रहते हैं मैंने कहा ये बड़ी इशूज है इस पे हमें गुसा नहीं करना चाहिए जब देश की लड़ाई है तो हमें आपसी गिले शिकवे भूल जाने चा पर भी घंट बंदन नहीं होना चाहिए तो चंडिकर से विडियोनलिस नितिन के साथ मनोज कुमार टाइमस्टा ना भारत